पाठ चार रंग बिरंगी नाव तो बच्चों आज हम पाठ चार पढ़ेंगे दोस्तों मेरा नाम विशु है मेरी मम्मी ने मुझे कल नाव बनानी सिखाई मैंने कागस की नीली नाव बनाई और पानी में चलाई गुलाबी लाल और पीले रंग की कागस की नावें बहुत सुन्दर लगती है कागस की नाव में कोई बैठ नहीं सकता लेकिन उसे पानी में चलाने में बहुत मज़ा आता है हम उनसे अपना मनोरंजन कर सकते हैं मम्मी कहती है कि मजे की चीज़ें मनोरंजक होती है और काम की चीज़ें उप्योगी लेकिन मनोरंजन में भी कुछ न कुछ उप्योगी होता है कागज की नाव से जब हम खेलते हैं तब वह मनोरंजक होती है लेकिन उसे बनाते समय हम कुछ सीखते हैं इसलिए वह उप्योगी भी है तो चलो रंग भी रंगी नाव पनाते हैं क्या सिखा अपने इस पार्ट से बचो तो इससे हमने सिखा अपने मनोरंजन के लिए हम अन्य उप्योगी चीज़ें भी बना सकते हैं जैसे ये कागस की नाव बनाई है वैसे कागस से हम कुछ भी कटिंग करके अपना मनोरंजन कर सकते हैं तो ये तो हो गया पार्ट चार अब कुछ आपको सब्दार्त और शुरुतले बताऊंगी जिसको आपको अपनी अभ्यास पुस्तिका में करना है कक्षा द्वित्तिय विशय हिंदी पार्ट चार रंग बिरंगी नाव इसमें मैंने शब्दार्त भी लिखे हैं और शुरुतले बी आपको अपनी अभ्यास पुस्तिका में उसको करना है नाव पानी में चलने वाली मजा आनंद मनोरंजन मन को खुश करना उप्योगी काम में आने वाला शुरुतले बी जैसे नाव रंगीन मनोरंजन उप्योग कागज मजा तो ये आपको अपनी अभ्यास पुस्तिका में करना है